हलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चानल आज हम कैसे घर में हेयर क्यार करते हैं, ओई आप लोग के साथ शेयर करेंगे पहले ही हम बता देना चाहते हैं कि ये कोई स्पांसर वीडियो नहीं है मैं जैसे जैसे घर में यूज करती हूँ प्रोड़क्ट, ओई आपके साथ शेयर करेंगे मैं मेरे हेयर के लिए मांथ में दो बार आमला, रिठा, शिकाकाई का पाउडर पानी से घोल के उसका पैक बना के मेरे हेयर पे अपलाई करते हूँ मैं मेरे बालो की हिसाब से दो चामज आमला, एक चामज सिकाकाई और दो चामज रिठा लेती हूँ आप आपका बालो का हिसाब से ही इसका क्वांटिटी कितना लेंगे, ओई लीजिएगा इसको अच्छा से घोल के, मिक्स करके अच्छा से आमको बाल में और स्काल्प में दोनों में लगाना है थोड़ा थोड़ा करके बाल हटाके पुरा स्काल्प में इसको लगाना है, साथ-साथ बालों में भी लगाना है यह जो करोना का जो सिचुएशन अभी चल रहा है उसके पहले हम मांथली एक बर करके हेर स्पा तो करते ही थे तो इसमें क्या होता था हेर का एक ट्रिट्मेंट होता था क्योंकि जैसे हम लोग खाना खाते हैं जिन्दा रहने के लिए बालों के लिए भी खाना बहुत ज़रूरी है लेकिन मार्च माइना से तो हम लोग कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं बाहर भी नहीं जा पा रहे हैं स्पा भी नहीं हो रहा है तो हम मुझे लगा कि जो पुराना नुस्का है हम लोग का दादी नानी वाला आमला रिठा शिका काई यह तो एकदम पुराना नुस्का है तो उसका ही हम एपलाई बालों में गढ़ना चालू किये में मैना से मेरा इस अभी जब रिजल्ट है इस एपलाई करने का पैक का बहुत अच्छा रिजल्ट है हेर फॉल भी बहुत कम हो गया है हेर ग्रोथ भी हो रहा है और एक शाइन भी आ गया है बाल बहुत सौप्ट हो जाता है इससे तो इसको अच्छा से हम बालों में एकदम लगा लेंगे लगा कि इसको एक घंटा के लिए हम छोड़ देंगे लगाने के बाद बालों को ऐसे करके पुड़ा फोल्ड करके कुछ कलीप से हम लगा लेंगे और एक घंटा इसको छोड़ देंगे एक घंटा बाद ये ड्राई हो जाता है ये ड्राई हो जाने के बाद इसको धो लेना है एक घंटा काफी है पुरा अच्छा से बालों को धो के उसके बाद शैंपू करना है शैंपू भी हम आमला शिकाकाई का यूज़ करते हैं लैम्डे कमपनी का लैम्डे एक एक एरोपयान कमपनी है इसका शैंपू भी बहुत अच्छा है बाल धोने के बाद हम ड्रायर से कब भी इसको सुकाते नहीं है ऐसे नॉर्माली सुकाते हैं धूप में भी खारा रहने का जुरूरत नहीं है ऐसे ही घर में बाल नॉर्माली सुखने के बाद एकदम इसका साइन बहुत जगा आता है बहुत सौप्ट हो जाता है और बाल का बहुत इंप्रॉब्मेंट हुआ है अगर आप चाते हो तो यह कर सकते हो घर में और यह वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्रा कीजिए थेंक यू